और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में, और मैं हूं गौरव मुंद्रा, जो आपको क्या पढ़ाता है एसपी ओसीएम एंड साथ ही साथ मेरे साथ बोलो मैं क्या पढ़ाता हूँ, एक ही इकोनॉमिक्स, ठीक है, याद है कि नहीं? बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहे हो, आपने इकोनॉमिक्स भी स्टार्ट कर दिया। अरे मेरे भाई आप कहाँ थे पहले तो मुझे आप ये बताओ, आज इकोनॉमिक्स का कौन सा लेसन चल रहा है? आज इकोनॉमिक्स का लेसन नंबर फोर चल रहा है और उसमें भी लेक्चर नंबर फिफ्थ चल रहा है जो कि इसका आखिरी है। जाओ भाई फटाफट वीडियो को बंद करो, पहले सीधा इकोनॉमिक्स पे लेसन नंबर वन से स्टार्ट करो, क्योंकि हमारे जो बच्चे ना, आपके जो पुराने दोस्त है, वो पता है कहाँ है आज? आज वो लेसन नंबर फोर में लेक्चर नंबर फिफ्थ के साथ है। बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, आपने तो मुझे स्ट्रेस दे दिया है। अरे कोई बात नहीं ना, मैंने सब कुछ अच्छे से कवर किया है, आपको वो लेक्चर स्टार्ट करना है, आपको मजा आएगा, कुछ भी पूरा समझेगा भाई, टेंशन ना लो। मैं खुद अपने लेक्चर एक बार वापस देखता हूँ कि भाई मैंने पढ़ाया क्या, मुझे खुद को वापस समझ रहा है क्या, तो टेंशन मत लो, ठीक है। एज अ स्टूडेंट पर्सपेक्टिव मैं हमेशा अपनी वीडियो डालता हूँ, तो उसकी टेंशन ना लो। बाकी कोई भी दिक्कत आ रही है कमेंट सेक्शन है ना यार उसके लिए, और बाकी आप चाहते हो मैं आपके जो डाउट्स है आपको मैं वॉइस के थ्रू सॉल्व करूँ, जो कि कमेंट सेक्शन में ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है, तो यार भाई यहाँ पे ये देखो, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आपको कॉन्टैक्ट करना है मुझे, ठीक है, आपका भाई बैठा है वहाँ पे। चलिए अब मेरे जो पुराने बच्चे हैं ना, जो भी आप कर रहे थे अपनी परपेचुअल सक्सेशन से बात कर रहे थे ना, उसको बोलो ठीक है बाद में बात करता हूँ, याद है कि नहीं किसकी बात कर रहा हूँ। चलिए सीधा चलते हैं और कुछ जो तीन चार टॉपिक्स है ना, हार्डली उसके लिए आपसे मैं फोर मिनट्स में एक्स्ट्रा और मांगूंगा, मतलब लाइक अराउंड फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट्स अपन ये लेक्चर को लेंगे और इसी के साथ लेसन नंबर कौन सा चल रहा है फोर्थ को कर देंगे बाय बाय, ठीक है। इसका तो हम वेट कर रहे थे ना यार, कब से बोर हो चुके थे यार सर, एक ही महाराष्ट्र के बारे में जान के। हाँ वो बात अलग है, हम यहाँ पे ही रहते, हमें मजा भी आ रहा था सर, डिफिकल्टी भी नहीं आ रही थी, लेकिन सर कुछ नया भी तो सिखाओ। चलिए इसको फटाफट एंड करते हैं, फिर नेक्स्ट लेक्चर में अपन कुछ नया सीखेंगे। चलते हैं दोस्तों आज अपन सीधा टूरिज्म पे। टूरिज्म आपने कभी टीवी देखा है? हाँ सर कैसी बात करो, टीवी में आपने एडवर्टाइजमेंट देखा है? हाँ सर देखा है। उसमें आपने देखा है क्या वो अमिताभ बच्चन अंकल आते हैं और बताते हैं ये जो एरिया है ना, एक पर्टिकुलर स्टेट का नाम, वहां पे आप आओ, यहाँ पे घूमो, आपको घूमने में बहुत मजा आएगा। तो कुछ इसी तरह दोस्तों जो महाराष्ट्र है ना, ये भी काफी ज्यादा अपने टूरिज्म को लेकर काफी ज्यादा नोन एरिया है। अब आपको भी पता है हमारे महाराष्ट्र में इतने बड़े राजा है ना, छत्रपति शिवाजी महाराज जी, अपने यहाँ के राजा, उनके इतने बड़े बड़े फोर्ट्स थे, उनके मतलब क्या ही कहना। तो वो देखने के लिए लोग कितने दूर दूर से आता है, और आपको भी पता है उनके जो काम थे कौन देखने नहीं आएगा, मैं खुद जाता हूँ, आप खुद गए होंगे बिल्कुल ना। अब दोस्तों सिर्फ आप और हम नहीं, यहाँ पर देश के बाहर से भी लोग आते हैं, महाराष्ट्र है ही वैसा है ना, घूमने के लिए हो गया। तो ये टूरिज्म जो है ना दोस्तों, यहाँ से ना दोस्तों पैसे जनरेट होते हैं। बच्चा कह रहा है सर कैसे जनरेट होते हैं? आपको पता है अगर आप कोई फोर्ट में जाते हो वहां पे आपको एंट्रेंस फी देनी होती। अब ये जो फीस है ना वो फोर्ट किसका है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट का है, समझे। अब ये जो पैसा है किधर जाएगा? महाराष्ट्र गवर्नमेंट के पास जाएगा। वो फोर्ट का जो गार्ड है वो अपने जेब में रखता है, लेकिन वो फिलहाल अपने पास नहीं रखता, वो जाता है और सीधा देता है महाराष्ट्र गवर्नमेंट को। अब देखो आप किधर बाहर नेशन में जाते हो घूमने, आपने वहां पे एंट्री फी दी या जो भी आपने वहां पे खर्चे किए, बेनिफिट किसका हुआ? वहां के लोकल एरिया का ना, कि यार बाहर से लोग आ रहे हैं हमारे यहाँ पे घूमने को। तो बस उसी के साथ दोस्तों जो टूरिज्म जो है ना, ये महाराष्ट्र के डेवलपमेंट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसके बारे में आज हम समझेंगे सिर्फ दो मिनट के अंदर। चलिए फटाफट, महाराष्ट्र अट्रैक्ट्स मोर टूरिस्ट, कहने की बात है क्या, यहाँ पे हमारे जो महाराष्ट्र थे उनकी जो मेहनत थी, उनके जो काम थे, देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते थे, तो ऑब्वियस सी बात है महाराष्ट्र का जो टूरिस्ट अट्रैक्शन होगा बहुत ज्यादा होगा। चलिए, government formed Maharashtra tourism policy 2016, यानी कि दोस्तों हमारी जो गवर्नमेंट है महाराष्ट्र की, उन्हें पता था यहाँ पे लोग जो है ना बहुत बाहर से आ रहे हैं। अब ऐसा भी हो सकता है जो बाहर के लोग हैं ना हमारे महाराष्ट्र में आकर एकदम कुछ एकदम वैल्यूबल चीज आकर अगर वो लोग ने कैप्चर कर लिया तो सोचो किसका नुकसान है, ये तो हमारा नुकसान है ना यार, क्योंकि हमारे देश का इतना वैल्यूबल चीज कोई अगर बाहर का वापस आके कैप्चर कर लेगा तो कैसे चलेगा। तो हमारी जो गवर्नमेंट है इनने क्या करा, रूल्स एंड रेगुलेशंस लाए, काफी रूल्स जो बनाए आप लोगों को फॉलो करना है, ये इतने स्ट्रिक्ट बनाए, ये क्यों बनाए? सो that हमारे जो महाराष्ट्र का है ना ये हमारा ही पार्ट बन के रहे और किधर ना जाए, हमारे किसी स्टेट में ना जाए, हमारे किसी देश किसी और देश पे ना जाए। तो इसके लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्या करा, महाराष्ट्र टूरिज्म पॉलिसी लाया। अब इस पॉलिसी में ये लोग ना रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉज लिखते हैं, जिस जो भी फोर्ट्स के जो मैनेजर होते हैं, जो फोर्ट्स को गार्ड कर रहे हैं, उनको मेक श्योर करना है जितनी भी ब्यूटीफुल एरियाज है हमारे महाराष्ट्र के। और वहां पे दोस्तों एक, एक ऐसा इंसान होता है जो उस पूरे एरिया को मैनेज करता है। अब वो जो इंसान है ना, उसे जो पॉलिसी है, जो पॉलिसी में लिखा गया है उसको पूरी तरह से फॉलो करना है। तो ये जो पॉलिसी थी ये कब लाया गया, 2016 में, ठीक है। चलिए, आपको पॉलिसी नहीं पढ़नी है, लेकिन आपको इतना समझ में आना चाहिए कि राइट ऐसा कुछ तो होता था, एक लॉ और इस चीज के लिए भी बनाया गया है, ठीक है। चलिए अब देखिए ऑब्जेक्टिव ऑफ द पॉलिसी, मतलब इस पॉलिसी में ऐसा क्या लिखा गया था सर, कुछ बताओ ना। तो उसमें जो पॉलिसी में बहुत कुछ लिखा गया था, लेकिन आपकी जो टेक्स्ट में है उसमें यहाँ पे तीन पॉइंट्स लिखे गए, आओ समझते फटाक से। लीडिंग टूरिस्ट डेस्टिनेशन बाय 2025, मतलब कि जो हमारी गवर्नमेंट है ये चाहती है कि 2025 तक ना हम जो महाराष्ट्र है ना, ऐसा कोई इंसान ना जो महाराष्ट्र घुमा ना हो, उसके शब्द उसके मुंह से कुछ ऐसे निकले। गवर्नमेंट ने इतने एफर्ट्स लिए और उनका ये गोल है कि 2025 तक हम महाराष्ट्र को एक बहुत ही अच्छा टूरिस्ट अट्रैक्ट करने वाला प्लेस बना दे, जो अच्छी खासा ऑलरेडी हो रखा है। अट्रैक्ट इन्वेस्टर्स, आपको भी पता है दोस्तों, आपके यहाँ पे जो इन्वेस्टर्स है वो आपके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट तब करेंगे जब उन्हें लगता है कि वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना काफी अच्छा है, राइट, तभी वो करेंगे, नहीं तो कोई आपके एरिया में पैसे क्यों लगाएगा। लेकिन आपको भी पता है दोस्तों महाराष्ट्र जो है ना यार बहुत ज्यादा डेवलप्ड एरिया है। ये हमने लेक्चर नंबर वन से फोर तक सीखते आ रहे हैं, अब तो लेक्चर नंबर फिफ्थ चल रहा है, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में ऑलरेडी जान चुके हो, तो इस पर ज्यादा समय वेस्ट नहीं करूंगा। क्रिएट वन मिलियन जॉब अपॉर्चुनिटीज, मतलब कि जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि आपको भी पता है दोस्तों जो टूरिज्म है, है ना, यहाँ पे देखिए अब एक कोई फोर्ट है, उसके बाहर दोस्तों कितने सारे शॉप्स लगे होते हैं, कितने एक उसका गार्ड होता है, तो उसकी सैलरी भी मिलेगी ना दोस्तों, उसको सैलरी भी तो देंगे, कौन देगा? गवर्नमेंट देगा। अब सोचो दोस्तों, देखो आप ही सोचो ना यार, ये इतने सारे लोगों का यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है, वो लोग मेहनत कर रहे हैं, वो लोग ने अपना शॉप खोला है सो that वहां पे जो भी टूरिस्ट घूमने आएगा वो उनसे कुछ प्रोडक्ट खरीदेगा, तो फायदा किसका हुआ? महाराष्ट्र के गवर्नमेंट का। वहां लोग जो है वो भी खुशी से जी रहे होंगे, यार अच्छा है हमें तो सिर्फ फोर्ट के आगे कुछ सामान बेचना है, फ्रूट्स बेचना है और हमसे लोग खरीद भी रहे, तो ये फायदा इन द एंड किसके हाथ में आता है? महाराष्ट्र। और अगर दोस्तों महाराष्ट्र का फायदा हुआ तो overall economic growth, economic development, GDP किसकी बढ़ेगी? इंडिया की बढ़ेगी। तो देखा जैसे सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। Maharashtra tourism development corporation MTDC जो है, ये लोग ने ना ये पॉलिसी बनाई थी, ठीक है, कोई बात नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमने एक नाम जानना था जान लिया। चलिए दोस्तों इसी के साथ हमने टूरिज्म को किया फिनिश। आखिरी है नहीं, एक और है, तुम्हें खुश करने के लिए आखिरी बोला था। चलिए यहाँ पे ध्यान दो, हॉस्पिटैलिटी। बच्चे कह रहे सर हॉस्पिटैलिटी, वो हॉस्पिटल खोलने की बात कर रहे हो क्या? अरे हॉस्पिटल होता है वो, ये हॉस्पिटैलिटी है। इसका मतलब कि ये दोस्तों अगर आप समझो, अगर आप राजस्थान में रहते हो, आप आए महाराष्ट्र में घूमने, तो यार एक दिन में महाराष्ट्र घूम के चले जाओ क्या? महाराष्ट्र इतना बड़ा है कि यहाँ पे हाँ हाँ महीने भी रुक सकते हैं आप, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। लेकिन दोस्तों आप रुकोगे कहाँ, कहाँ रुकोगे? आप एक होटल देखोगे, आप कुछ ऐसे रेस्टोरेंट्स देखोगे जो आपको रहने की सुविधाएं देते हैं, या आप कुछ ऐसे हॉस्टल्स देखोगे जो आपको रहने की सुविधाएं देते हैं। लेकिन दोस्तों क्या ये फैसिलिटी महाराष्ट्र में है? अरे सर कैसी बात कर रहे हो, बिल्कुल है। तो देखा हॉस्पिटैलिटी ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर कोई आपकी यहाँ से बाहर से आता है, अब वो कहाँ रहेगा सर, आप ही बताओ ना, उसको क्या हम स्टेशन पे सुलाएंगे, उसको हम फुटपाथ पे सुलाएंगे? नहीं ना, वो अगर इसके पास अगर उसको अच्छी फैसिलिटीज नहीं मिलेगी तो वो महाराष्ट्र में घूमने क्यों आएगा सर, आप ही बताओ। बिल्कुल, लेकिन हमने क्या करा है, महाराष्ट्र के गवर्नमेंट ने ये सब चीज़ों का ध्यान रखा। महाराष्ट्र के गवर्नमेंट ने जहाँ पे भी कुछ अच्छे सिनेरियोज है, अच्छे सिटीज लाइक एकदम घूमने वाली जगह है ना, वहाँ पे वो लोग ने होटल वाली फैसिलिटी भी दे रखी है। आपको भी पता है यार, आजकल तो आप किधर भी जाओ आपको होटल वाली फैसिलिटी मिलती है। तो ये जो होटल है इसके लिए अलग सेक्टर नहीं होता, लाइक होटल सेक्टर नहीं, ये सब चीजें हॉस्पिटैलिटी में आती है, ठीक है। अगर अब तक नहीं पता था तो मेक श्योर करना आप कभी भूलो ना, किधर आप अपने फ्रेंड्स के साथ ऐसे बैठोगे बोलोगे यार मेरे को ना मतलब बाहर जाना है, कुछ होटल बताना, ऐसे नहीं, थोड़ी हॉस्पिटैलिटी बताना, कैसा कूल लगोगे, ठीक है, कूल लगना है कि नहीं। चलिए एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, अब यार इसके बारे में तो क्या ही बताऊं, महाराष्ट्र का और आप कह सकते हो एंटरटेनमेंट का बहुत अच्छा रिश्ता है। और आजकल तो भाई Instagram पे, यूट्यूब पे, न्यूज़ चैनल में सिर्फ यही चल रहा है, बॉयकॉट बॉलीवुड टाइप्स है ना भाई, तुम ऐसे मत करना बॉयकॉट गौरव मुंद्रा, भाई क्या कर रहे हो यार तुम, अरे यहाँ पे ध्यान दो।
एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री यहाँ पे देखिए, India produce largest number of films in the world. क्या बात कर रहे हो सर, मतलब कि जो हॉलीवुड है, हॉलीवुड है, टॉलीवुड, ये सब तो हमारा इंडिया का पार्ट है, लेकिन जो हॉलीवुड है ना सर, उससे भी ज्यादा हमारा इंडिया फिल्म प्रोड्यूस करता है, बिल्कुल। और उसमें दोस्तों महाराष्ट्र का एक इंपॉर्टेंट रोल है। क्या बात कर रहे हो सर, हमें तो प्राउड फील हो रहा है। अरे बिल्कुल, मेरे को भी हो रहा था जब ये मैंने लिखा। उसके बाद दोस्तों देखिए, Maharashtra played a vital role, ठीक है, मतलब आपको भी पता है जब इंडिया इतनी सारी फिल्म्स प्रोड्यूस कर रही है तो इसमें महाराष्ट्र का भी एक बड़ा हाथ है। आओ सीखते हैं क्या लिखा है यहाँ पे, जनरेट एम्प्लॉयमेंट। आपको भी पता है दोस्तों, देखिए अब एक फिल्म बनती है, इसके पीछे एक एक्टर होता है, एक एक्ट्रेस होता है। आपने तो स्क्रीन पे सिर्फ इनको देखा है, लेकिन दोस्तों इसके पीछे क्या हो रहा है, बिहाइंड द स्क्रीन क्या हो रहा है, कोई कोई पर्सन है जो कैमरा पकड़ के रखा है, लाइट्स वाले हैं, कोई स्टंटमैन है, ये कितने सारे लोग हैं दोस्तों यहाँ पे देखो, तो इनको काम मिल रहा है, इनकी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ रही है। ये बेचारे क्या करते थे यार, घर पे बैठे थे, लेकिन इनके पास टैलेंट था, इनके पास लगा कि यार ये फिल्म इंडस्ट्री में आ सकते हैं या एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में आ सकते हैं, ये हमें क्या कर रहे हैं, ये हमें एंटरटेनमेंट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन द एंड इनका भी बेनिफिट हो रहा है, इनको भी कुछ बदले में पैसे मिल रहे हैं, सो that ये भी एक अच्छी लाइफ जी सके, है ना। तो सिर्फ ऑन द स्क्रीन वाले लोग नहीं, जब आप एक पूरी मूवी को बाइकआउट करते हो तो उसके पीछे कितने लोग हैं आपको ये भी मेक श्योर करना है, ठीक है। अब ये इंस्टाग्राम वगैरह पे काफी चल रहा है बॉयकॉट वगैरह, ठीक है करो, अगर कोई मूवी आपको लग रही हो गलत है तो उसको करना बिल्कुल सही है, लेकिन मेक श्योर करना है कि उनके पीछे जो लोग हैं ना उनका भी जो नुकसान है ना एटलीस्ट वो ना हो, ये आपकी जिम्मेदारी होती है। अब आपको क्या लगता है गवर्नमेंट इनके लिए कुछ करेगी? देखते हैं, पता जैसी आएगा पता चलेगा, लेकिन ये तो अब खैर सोचने वाली बात है। चलिए उसके बाद कोल्हापुर जो सिटी है ना हमारा महाराष्ट्र की, आपको पता है इतनी फेमस, ये क्या करती है दोस्तों, ये काफी नोन है, क्यों है भाई बताओ सर? रीजनल फिल्म्स के लिए। यहाँ पे दोस्तों जो फिल्म्स होती है ना, लाइक महाराष्ट्र के कल्चर को ये लोग प्रमोट करते हैं, तो देखना चाहिए आपको भी, ठीक है। महाराष्ट्र के आप सदस्य हो तो कोल्हापुर जो सिटी है ये खासकर रीजनल फिल्म्स के लिए जाना जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मुंबई, यहाँ बॉलीवुड हर कोई आता है दूर दूर से, आपको भी पता है, उसको भी एक बॉलीवुड में काम करना है, एक बॉलीवुड स्टार बनना है, एक पैन इंडिया स्टार बनना है, तो ज्यादातर हमारे नेशन में ऐसा देखा गया है, उसको ज्यादातर अपॉर्चुनिटी जो है, ज्यादातर चांसेस जो है, मतलब ऐसा पुराने जमाने से चलता आ रहा है। खैर अब तो कल्चर चेंज हो चुका है, अब तो साउथ इंडस्ट्रीज को भी काफी वैल्यू मिलती है, लेकिन उसी के साथ ही साथ आपको भी पता है, मतलब इतने टाइम से हमने देखते आ रहे हैं, जो किंग है हमारे यहाँ पे इंडिया का ऐसा माना जाता है वो है बॉलीवुड। हाँ हालांकि अभी किंग की हालत बहुत खराब है, लोग इन्हें भगा रहे हैं, लेकिन लेकिन जो हिस्ट्री था हम उसे चेंज नहीं कर सकते। चलिए आखिरी कंसेप्ट इस पूरे लेसन का, है ना। थक गए इतना भाई? नहीं मैं नहीं थका, मेरा काम है तुम्हें पढ़ाना और तुम्हें काम है तुम्हें पढ़ना। अगर थक चुके हो तो आगे नहीं बढ़ पाओगे। पूरा ध्यान यहाँ पे। कोऑपरेटिव मूवमेंट इन महाराष्ट्र, क्या कोऑपरेटिव मतलब कि दोस्तों अगर वो एक इंसान है, उसको कोई टास्क दिया है कंप्लीट करने के लिए, वो अकेला बेचारा कैसे करेगा, वो थक जाएगा ना यार। और क्यों ना आप सब मिलके आ जाओ उसकी मदद करने को, ठीक है। चलिए भाई हम सब उसकी मदद करेंगे। अब वो एक अकेला इंसान उसका जो काम है थोड़ी तेजी से करेगा, थोड़ी मोटिवेशन के साथ करेगा और थोड़ा सा फास्ट वर्क करेगा। तो सोचो अगर हम महाराष्ट्र के लोग एक साथ मिल जाए सब, क्या नहीं कर सकते? आपको लगता है हम क्या नहीं कर सकते? बताओ सर, आप बस क्वेश्चन करो हमें क्या नहीं कर सकते, है ना। बिल्कुल, तो बस ये वाला पॉइंट है कोऑपरेटिव। चलिए यहाँ पे कोऑपरेटिव मूवमेंट इन महाराष्ट्र।
अब जैसे दोस्तों greatest contribution given by the state, मतलब कि आपके टेक्स्ट में लिखा गया है कि मतलब महाराष्ट्र के बारे में लिखा गया ऐसा कि हमारी जो कंट्री है ना, यहाँ पे ऐसा देखा गया है कि जो महाराष्ट्र के लोग हैं ना, साथ में बहुत ज्यादा रहते हैं यार, इनकी जो ब्रदरहुड है ना, इसको आप अलग नहीं कर सकते, भाई भाई जैसा यहाँ पे रिलेशन है, सब साथ में रहते हैं, साथ में काम करते हैं। हाँ, लेकिन कभी कभार थोड़ा सा कंपटीशन भी आता है, लेकिन कंपटीशन को भी एक अच्छे राइवल के थ्रू देखते हैं, ठीक है यार। महाराष्ट्र के लोग मतलब बढ़िया है। क्या यहाँ पे to encourage the values of self help, मतलब खुद को तो तुम्हें करना ही है, लेकिन साथ ही साथ डेमोक्रेटिक वाली भी काम करनी है। डेमोक्रेसी यानी कि हम सब अकेले तो है, लेकिन साथ ही साथ अगर हम सब साथ में आ जाए तो काम जो है कितनी आसानी से होगा। ये होता है दोस्तों डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी, ठीक है। क्या डेमोक्रेसी मतलब कि हम सब अकेले तो है ही, लेकिन अगर जब बात आ जाती है सबको एक साथ होने की, तो हम सब एक साथ भी है, उसे कहते हैं डेमोक्रेसी। और उसके बाद दोस्तों इक्वालिटी, आपको भी पता है दोस्तों महाराष्ट्र में इक्वालिटी एक अच्छी हद तक मिलती है, यहाँ पे रेसिज्म देखने को बहुत ही कम मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी कई हद तक सही है, मतलब अब यहाँ पे बुक पे लिखा है, अगर आपको लगता है सही नहीं है सर, वो तो आपकी अपनी सजेशन है, आपके अपने ओपिनियन है, लेकिन आप इस चीज को चेंज नहीं कर सकते। आपको भी पता है महाराष्ट्र में मतलब काफी ज्यादा स्टेट्स है जहाँ पे लड़की लोग जो है, जो गर्ल्स है, जो लेडीज है, वहाँ पे उनका एजुकेशन जो है आपको भी पता है उनको देने से मना करते हैं या उनके लिए उतनी फैसिलिटीज नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र गवर्नमेंट आप कह सकते हो यहाँ पे उनको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करती है, राइट। हमने लेक्चर नंबर फोर्थ में सीखा था, सीखा था कि नहीं, लेकिन अब आपको भी पता है। अब यहाँ पे दोस्तों क्या लिखा है देखो, सोल्जरिटी, सोल्जर्स के लिए यहाँ पे इतना प्यार है कि कोई कमी नहीं। यहाँ पे हर मतलब आप देख सकते हो कि आपके आजू बाजू में भी आपको एक सोल्जर फैमिली वाला मिल जाएगा, है ना। तो ये हमारा महाराष्ट्र की कुछ खासियत के बारे में बात कर रहे हैं। अब दोस्तों इनका जो मतलब मेन मोटिव था वो था कि सबको एक साथ तो लाना है, अब लेकिन हमारे जो लोग हैं इतना एक साथ हो गए कि कुछ और एक्सटेंड किया इन लोग ने अपनी फैसिलिटीज को। और देखते हैं extended to other sector as well, कुछ और सेक्टर्स में भी हमारे जो लोग हैं एक साथ मिलकर काम करने लगे। ये होगा आखिरी कंसेप्ट, उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, ठीक है। रोना नहीं यार, तुम रो क्यों रहे हो, अभी खत्म कर देना। पहला दोस्तों एग्रो प्रोसेसिंग। सर बाकी सब तो ठीक है, ये एग्रो क्या होता है? एग्रो यानी कि देखो कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, है ना, आपने कुछ क्रॉप किया, आपने क्रॉप उगाया, अब उस क्रॉप को आप जाकर सीधा खा तो नहीं सकते ना, उसको थोड़ा सा डेवलपमेंट करना पड़ता है, थोड़ा सा उसको शेपनिंग करना पड़ता है, थोड़ा सा उसको तैयार करना पड़ता है, सो that एक कस्टमर उसे कंज्यूम कर सके। बातों पे ध्यान दे रहे हो मेरे? तो ये सब जब आप करते हो इसे कहते हैं दोस्तों एग्रो प्रोसेसिंग, एकदम आसानी से। ये आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, ये तो सिर्फ आपको लिख के आना है। अगर ये बाई चांस आ गया, मुझे लगता नहीं यहाँ से क्वेश्चन आएगा, लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिए एग्रो मार्केटिंग। अब आपने एक क्रॉप को बना दिया, आपने फैक्ट्री में उसको एक अच्छी तरह से कंज्यूमेबल वाला प्रोडक्ट बना दिया, लेकिन लोगों को पता ही कैसे कि ये मार्केट में प्रोडक्ट है, तो आपको इसका क्या करना पड़ेगा, मार्केटिंग करना पड़ेगा, है ना। आप एडवर्टाइजमेंट करोगे, सुन रहे हो सुन रहे हो गाँव वालों, ये जो क्रॉप है ना ये बहुत टेस्टी है, खा के देखो। आपने क्या करा, एडवर्टाइज करा, मतलब बताओ भाई तुम ये ट्राई कर सकते हो, ये जो प्रोडक्ट है ये बन चुका है, प्लीज ट्राई करो। तो तुमने क्या किया यहाँ पे दोस्तों, मार्केटिंग करी।
चलिए, शुगर कोऑपरेटिवनेस मतलब कि दोस्तों जो शुगर के फील्ड में मतलब जो लोग काम करते हैं ना, इन्होंने सोचा यार हम शुगर वाले हैं, यहाँ पे इतना प्रॉफिट भी नहीं है, हम आपस में ही अगर कंपटीशन कर लेंगे तो कैसे चलेगा, क्यों ना हम सब साथ में मिल जाए। Sugar cooperativeness. Same in the case of fisheries, यहाँ भी आपको पता है जो दोस्तों जो फिशर्स होते हैं ना, जो फिशरमैन वाले लोग होते हैं, वो लोग की जो ग्रुप होती है इनके आपस में रिलेशन बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि आपस में कॉम्पिटिटर तो है लेकिन आपस में लोगों को ही हराने से अच्छा पूरे महाराष्ट्र के लोगों को हराए, जो भी फिशरिंग वाले इसमें आना चाहता है उनकी दिक्कत पैदा करे, और बाकी हम जो फिशर्स है ना, हम जो फिशरमैन है ना, हम तो भाई भाई जैसे रहेंगे। तो ये वाली सेक्टर में भी एक एकत्र वाली जो ये होती है ना अपनी एम, वो सब आने लगी। डेयरी कोऑपरेटिवनेस मतलब कि जो मिल्क मिल्क प्रोडक्ट्स में इन्वॉल्व करते हैं उनमें भी एक आपसी में ही एक भाईचारा वाला रिलेशन हमें महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। टेक्सटाइल्स के वाले फील्ड में भी। और दोस्तों हाउसिंग सोसाइटीज, यहाँ पे दोस्तों मतलब आपको भी पता है महाराष्ट्र में कुछ ऐसे सोसाइटीज हैं जहाँ पे ऐसे लोग नहीं रहते कि यार हमें अपने काम से मतलब है, हमें लोग क्या कर रहे हैं, हमें उससे कुछ पढ़ा नहीं है। नहीं, यहाँ पे महाराष्ट्र में आपको कुछ ऐसे सोसाइटीज देखने को मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर आपको यहाँ पे ऐसा पाया जाएगा कि अगर कोई सोसाइटी है ना, वहाँ पे अगर कोई लोग रह रहे वो एक दूसरे की केयर करते हैं। अगर उन्हें कोई हेल्प चाहिए रहता है तो हेल्प करते हैं, हेल्प नहीं चाहिए तो अपने काम से काम रखते हैं, लेकिन जब भी नीड पड़े सबसे आगे आके खड़े होते हैं। तो ये है कुछ ऐसे महाराष्ट्र के लोग। तो इसी के साथ दोस्तों, हाँ मैं भी इस चीज का इंतजार कर रहा था ना, कर रहे थे कि नहीं, तो बच्चा कह रहा है सर अब मैं जा रहा हूँ सोने। अरे रुकना मेरे भाई, पहले पूरा समझ तो जा। चलिए देखते हैं। अब यहाँ से मैं आपको दो मिनट और लूंगा, मेरे को ये जानना है दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन कहाँ से बनेगा। ध्यान दे, क्वेश्चन कहाँ से बनेगा। देखिए एक क्वेश्चन यहाँ आ सकता है, write a short note on tourism of Maharashtra. चार मार्क का आएगा। आपको पहले बताना है कि टूरिज्म होता क्या है, एकदम सिंपल इंग्लिश में। अरे ग्रामेटिकल मिस्टेक करो लेकिन बताओ टूरिज्म क्या होता है। टूरिज्म सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरा वर्ल्ड में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद इस थर्ड पॉइंट में ये लिखना है कि जो महाराष्ट्र है ना, इसकी जो अच्छी खासी जनरेशन है किसकी, पैसे की, टूरिज्म सेक्टर से आती है। तीन पॉइंट तो मैंने आपको यहाँ पे ऐसे ही बता दिए। चौथा क्या लिखोगे, ये महाराष्ट्र अट्रैक्ट्स मोर टूरिस्ट, ठीक है। फिर गवर्नमेंट फॉर्म्ड, ये वाली पॉलिसी का नाम 2016, ठीक है। उसके बाद ये ऑब्जेक्टिव। तो आपके दोस्तों सिक्स टू सेवन पॉइंट्स तो ऐसे ही बन गए। कितने मार्क का क्वेश्चन आएगा ये? चार मार्क का। आपने sir six to seven points तो यहाँ पे लिख दिया, आपको क्या लगता है चेकर आपका कोई मार्क्स काटेगा? नहीं ना यार, कितना आसान है स्कोर करना, लेकिन मेक श्योर करना है कि आंसर फ्रेम कैसे करना है। फ्रेम कैसे करोगे यार, पहले तो अपना इमेजिन करो। तुम्हें जैसे क्वेश्चन मिल रहा है ना, तुम्हारे दिमाग में चल जाना चाहिए टूरिज्म टूरिज्म होता क्या है, कहाँ से होता है, कैसे होता है, कितने लोग लगते हैं, कहाँ कहाँ होता है, और फिर उसके बाद तुम्हें आना है उस कंसेप्ट पे जिसके बारे में पूछा है। अब यहाँ पे महाराष्ट्र के बारे में पूछा है ना, तो पहले आपने पूरे फालतू की बात की, फालतू की बात किया, पहले आपने पूरे वर्ल्ड के बारे में बात की और फिर क्वेश्चन रिलेटेड आपने उस आंसर को खींचा। क्वेश्चन क्या था महाराष्ट्र के लेना, दो लाइन आपने फालतू की बात की, तीसरे लाइन में आपने महाराष्ट्र के बारे में बात की। इंपैक्ट पड़ रहा है, क्वेश्चन के जो लेंथ है, जो आंसर है उसकी लेंथ बढ़ रही है, ऐसे लेंथ बढ़ती है। और ये चीज़ जो है ना आपको S P, O C M and economics में फॉलो करनी है, तभी ही आप फोर में से फोर मार्क्स स्कोर कर पाओगे, नहीं तो नहीं आएगा।
तीनों सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ, है ना। मैंने आपको सिखाया ना कैसे लिखना है आंसर, और काफ़ी बच्चे जो उनके एग्जाम स्टार्ट हो गए उन लोग ने कमेंट सेक्शन में भी लिखा है सर पेपर बहुत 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 ज़्यादा ईजी था। तो बस यही सुनने के लिए मैं तरस रहा था। ऐसे ही मेहनत करो, अच्छे स्कोर करो मार्क्स, है ना। और हमारा जो चैनल है JR Tutorials सबके साथ फैला दो, है ना। मतलब बताओ यार, मैंने जो पढ़ाई की थी ना, ये जो सर है बेचारे पता नहीं बहुत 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 चिल्लाता रहता है, लेकिन अच्छा खासा सिखा देता है, है ना। इसको जाके चेकआउट करो, ठीक है। तो बस फिर यार अब इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। लेसन नंबर फोर को अच्छे से आपको रिवाइज करना है, सेल्फ स्टडी करनी है, अपना समय देना है, तभी ये जो लेसन है ना ये आपको आके फाइव मार्क्स देगा। आपने सेल्फ स्टडी नहीं करा तो ये लेसन भी बोलेगा ठीक है भाई चलता हूँ मैं, नहीं ना चाहिए ना पूरे मार्क्स, ठीक है चलो फिर फिलहाल तो मैं चलता हूँ, इस लेक्चर को एंड करता हूँ। मिलता आप सभी से लेसन नंबर फिफ्थ के साथ।